वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें jansatta.com, bell icon दबाकर पाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशंस।
नमस्कार, स्वागत है आपका Jansatta पर। मैं हूं आपके साथ अंशिका सारडा। हरियाणवी डांसर sapna chaudhary को कौन नहीं जानता। हरियाणा और आसपास के राज्यों में तो sapna की लोकप्रियता कभी कम थी ही नहीं, लेकिन बिग बॉस में आने के बाद sapna के स्टारडम सातवें आसमान पर है। जब से sapna ने बीजेपी ज्वाइन की है तब से खबरें और मीडिया उनका पीछा ही नहीं छोड़ती। नेतागिरी में उतरी sapna chaudhary स्टेज परफॉर्मेंस की क्वीन कही जाती है। उनके फैंस का भी उन्हें बेहद प्यार मिलता है। कई बार स्टेज पर डांस करने का मन नहीं होता तो sapna को उनके फैंस कैसे खुश करते हैं, ये उन्होंने एक इंटरव्यू में बताया। आपको भी जानना है कि sapna को उनके फैंस कैसे मनाते हैं, तो देखिए हमारा ये वीडियो। sapna के गाने काफी फेमस हैं और उनके कई डांस वीडियोस पे मिलियन व्यूज हैं। sapna दिल खोलकर स्टेज परफॉर्मेंस करती हैं, लेकिन कई बार मूड में ना होने के बावजूद भी उन्हें डांस करना पड़ता है। इस दौरान उनके फैंस sapna chaudhary से बस एक ही बात की डिमांड करते हैं कि वे केवल मुस्कुरा दें। इस बात का खुलासा करते हुए sapna ने अपने एक इंटरव्यू में कहा था कि सबसे ज्यादा सीटियां तब पड़ती हैं जब मैं हंसती हूँ। कई बार ऐसा भी होता है कि मेरा दिमाग ठीक नहीं होता तो मैं मुस्कुरा नहीं पाती स्टेज पर। मैंने ऐसे ऐसे लड़कों को देखा है जो स्टेज के पास आते हैं और कहते हैं कि डांस मत करो, सिर्फ मुस्कुरा दो, बहुत है। sapna ने ये बताया कि सबसे ज्यादा कॉम्प्लीमेंट उन्हें उनकी मुस्कान को लेकर मिलते हैं। sapna ने इस दौरान ये भी बताया कि उन्होंने पहली बार डांस गोविंदा के गानों पर किया था। वो गाना था ओ मेरे सोना तुम मेरे होना। बकौल sapna तब वे काफी छोटी और क्यूट थी। sapna करीब 7 साल की थी तब उनके पापा ने उन्हें डांस परफॉर्मेंस के बाद उन्हें 10 रुपए का नोट दिया था। कभी एक शो के लिए 3000 रुपए लेने वाली sapna को आज अपनी परफॉर्मेंस के लिए मुंह मांगी रकम मिलती है। sapna ने सबसे पहली बार स्टेज परफॉर्मेंस अकेले नहीं बल्कि हरियाणा के मशहूर कॉमेडियन झंडू के साथ किया था। सॉलिड बॉडी गाने पर किया गया sapna को वो डांस काफी मशहूर हो गया था। उस समय sapna को लोग सॉलिड बॉडी के नाम से ही जानने लग गए थे। इस गाने से जुड़े एक वाक्य को बताते हुए sapna ने कहा था कि एक बार वे जागरण में गई थी। वहां कुछ छोटे लड़के उन्हें देखकर आपस में बातें कर रहे थे कि ये वही सॉलिड बॉडी वाली है। तब उन्हें एहसास हुआ कि उनका ये गाना सचमुच में चल रहा है। sapna ने इंटरव्यू में अपने सपने के बारे में बताते हुए भी कहा था कि उनका सपना है कि वे हरियाणवी इंडस्ट्री में फिल्म सिटी लगाए। sapna कहती हैं कि उत्तर भारत में काफ़ी टैलेंट है। पहलवानी, सिंगिंग, एक्टिंग, डांसिंग या फिर खाने पीने का मामला हो, सब में यहाँ के लोग आगे मिलेंगे।
sapna के सितारे आज बुलंदियों पर हैं। उनकी लोकप्रियता का अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि उन्हें अपनी पार्टी में शामिल करवाने के लिए कांग्रेस और बीजेपी में खींचतान हो रही थी। बीजेपी ज्वाइन करने वाली sapna अब डांस या राजनीति में से कहां अपनी राह बनाती है, ये देखना दिलचस्प होगा। ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और इसी तरह के दूसरे वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब कर लें Jansatta को।